Welcome to Bharat kitchen. आज बना रहे हैं बचे हुए चावल से टेस्टी और हेल्दी स्नेक्स। बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होगा, तो आप recipe ज़रूर ट्राई करें, आपको पसंद आएगी। स्नेक्स बनाने के लिए एक बाउल हमने चावल ले लिए हैं। चावल हमारे पास रात के बच गए थे, वही वाले हैं, तो इनको हम जार में डाल लेंगे और एक बाउल डालेंगे इसमें कटा हुआ पालक। पालक को हमने रफली चॉप करके लिया है। एक इंच इसमें अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, इसको भी ऐसी काट के डाल देते हैं। और दो हरी मिर्च हम इसमें काट कर डाल रहे हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इसमें डालेंगे दो चम्मच दही, जिससे हम खाना खाते हैं वही वाले दो चम्मच इसमें दही डाल रहे हैं। अब इसमें डाल रहे हैं आधी छोटी चम्मच जीरा और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर बारीक पेस्ट पीस लेंगे। लगभग 100 एम एल के करीब इसमें पानी डाल दिया है। पेस्ट को हम एक बड़े बाउल में निकाल लेंगे। दो मीडियम साइज़ की प्याज को हमने बारीक काट कर लिया है, इसको भी इसमें डाल दिया है। इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच हम इसमें चिली फ्लेक्स डाल देंगे। सभी चीज़ों को मिला लेते हैं। अब बैटर को अच्छी बाइंडिंग देने के लिए इसमें लगभग पाँच से छः चम्मच के करीब सूजी डाल रहे हैं। लगभग 50 ग्राम के करीब हमने इसमें सूजी डाल दी है और सूजी को अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद में इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं, सूजी जो है फूल जाएगी। अब कुछ और तैयारियां कर लेते हैं। 50 ग्राम धनिए को मिक्सी के जार में डालेंगे। इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च और दो कमरख को हमने यहाँ पर काट कर लिया है, वो भी इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा जीरा डालेंगे और आधी छोटी चम्मच इसमें नमक डाल देंगे। अब एक बड़ा चम्मच पानी डालकर इसको पीस लेंगे तो चटनी हमारी बनकर तैयार हो जाएगी और जो हमारा नाश्ता है उसके लिए डिप तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमने चटनी को पीस कर तैयार कर लिया है। जार को धोकर भी थोड़ा सा पानी इसमें डाल देते हैं। चटनी बनकर तैयार हो चुकी है और 10 मिनट भी हो चुके हैं। बैटर को चेक करते हैं। अब इस बैटर को आप देख रहे हैं कि बिल्कुल बढ़िया बनकर तैयार हो चुका है, ज़्यादा पतला भी नहीं है और गाढ़ा भी नहीं है। अब इसमें डाल रहे हैं eno Salt. एक छोटी चम्मच इसमें eno Salt डाल रहे हैं, लगभग एक पैकेट के करीब डाला है। और एक बड़ा नींबू का रस हमने निकाल कर ले लिया, उसको इसमें डाल देंगे। अच्छे से जो है बैटर जो है फूल जाएगा। आप चाहें तो बिना इनो के भी इसे बना सकते हैं।
देखिए, इनो अच्छे से इसमें मिल चुका है और बैटर आप देख सकते हैं कि कितना गाढ़ा है। सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम इससे नाश्ता बनाएँगे। नाश्ता बनाने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है। तो एक हमने ये मोल्ड ले लिया है, जिससे हम अप्पम वगैरह बनाते हैं, वही मोल्ड है। तो इसमें आप बना सकते हैं या फिर तवे पर भी आप इसे बना सकते हैं। तेल डालकर थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है और हल्के गरम मोल्ड में इसे डाल देंगे। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा बैटर हम मोल्ड में डाल लेंगे और अब इसे ढककर बनने देते हैं। दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। दो मिनट के बाद चेक कर रहे हैं। देखिए थोड़े थोड़े सिक्के नज़र आ रहे हैं। तो ये एक तड़का हमने बनाकर तैयार किया है। तड़के में हमने थोड़े से तेल में थोड़ी सी राई और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालकर भून लिया है। उस तेल को हम इसके ऊपर डाल रहे हैं। बहुत ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है। एक तड़के का फ्लेवर जो है हमारे नाश्ते में आ जाएगा। तो नाश्ते को हम पलट देंगे। नाश्ता पलटने से पहले थोड़ा सा चेक कर लीजिए। अगर सिक गया हो तभी पलटें। तो इस तरह से ये देखिए, नाश्ते को हम करारा करके सेक लेंगे और नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में तो आप recipe को ज़रूर ट्राई करें, आपको पसंद आएगी। और थोड़े से तेल से बनकर तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं कि नाश्ते में से तेल जो है अलग हट गया है, जो भी हमने डाला था। अब और भी नाश्ता उस मोल्ड में इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, नाश्ता हमने बनाकर तैयार किया है। कमरख की चटनी के साथ और टमाटर की चटनी के साथ इसको सर्व करेंगे और बहुत ज़्यादा यम्मी और टेस्टी लगने वाला है। आप recipe को ज़रूर ट्राई करें, आपको पसंद आएगी। और इसी तरह की अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक नाश्ते को इस तरह से तोड़कर दिखा रहे हैं। तो इसी तरह की अमेजिंग और आसान रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और चैनल का बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँगी तो उसे आप सबसे पहले देख पाएंगे।